Hello Friends, तो चलिए आज डिसकस करते हैं, NSEJS का पेपर जो की 18 तमवंबर को हुआ था, तो उसका solution देखते हैं, तो यह पेपर को JS511 से लिया गया है, तो from question number 41, इसमें बोला है कि Let AB be a diameter of a circle C1 of radius 30 cm, ठीक है, तो पहले एक circle हम लोग ड्रॉ करेंगे, जिसका radius हमारे पास दिया हुआ है, 30 cm, ठीक है, यह circle C1 है, and with center O, इसके center को हम लोगोंने O माना है, and two circles C2 and C3 of radius 15 and 10 cm, touch C1 internally at A and B respectively, A और B, के साथ साथ C2 जो है, वो internally touch कर रहा है, तो इस तरीके से बनेगा, इसका radius 15 cm है, तो जाहिर सी बात है, अगर radius 15 cm है, तो डायमेटर इसका 30 cm हो जाएगा, जो कि इस बरे वाले circle C1 के center से पास होता हुआ जाएगा, तो C2 इस तरीके से बनेगा, और C3 जो है, उसका radius 10 cm, तो वो तो center से नहीं पास होगा, लेकिन अब यहाँ पे इसका कहीं न कहीं center माली जाए, यहाँ पे होगा, तो इसका diameter 20 हो गया, तो इसके center और यह बरे वाले circle क बीच का distance हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, यह आपका 10 है, ठीके यह भी 10 है, तो यह भी आपका मतलब यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का distance होगा, वो भी आपका कितना होने वाला है, 10 cm ही होने वाला है, ओके, तो अब हमारे पास यहाँ पे जो distance है, वो दिया हुआ है, 15 cm, इसके लिए जो radius था वो हमारे पास था 15 cm तो अब बोल ला है कि एक चौथा circle C4 टच करना चाहिए C1, C2 और C3 से ठीक है इस तरीके से हमें draw करना है कि तीनों circle को वो touch करें चौथा circle तो बोल ला है कि what is the largest possible radius of C4 तो क्या-क्या largest possible possibility हो सकते हैं एक possibility तो यह हो सकता है कि अगर हम लोग एक circle draw करें तो कुछ इस तरीके से draw होगा एक possibility यहाँ पर है फिर एक possibility such that यहाँ भी है लेकिन हमारे पास जो focus है यहाँ पर हमें देखना है कि वो largest circle के बारे में बात कर रहा है ठीक है तो largest circle जो होगा वो तीनों के साथ touch भी करना चाहिए और वो बड़ा भी होना चाहिए तो कुछ इस तरीके से draw होगा circle आपका यहां से इस तरीके से touch होता होगा ठीक है इस तरीके से आपका touch होता होगा और यह जो circle बनेगा वो होगा आपका finally C4 तो जाहिर सी बात है अब यहां पर जो है इसका total डिस्टेंस आएगा आपका यह पूरा diameter वाला पार्ट यह पूरा diameter वाला पार्ट आपका हो जाएगा कितना इसके लिए C4 के लिए जो diameter होगा वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 1530 प्लस 10 यहने कि 40 cm इसका जो largest possible radius होगा वो होगा क्या 20 cm, okay so the answer will be 20 cm and जो option में दिया वा था वो आपका C option में 20 cm दिया वा था, so option C is correct, okay तो यह question number 41 था, अब next question देखते हैं, next question में क्या बोल रहा है कि एक 5 into 5 into 5 cube है, ठीक है, इसको build किया गया है using unit cubes, how many different cuboids that differ at least one unit cube can be formed using the same number of unit cubes, okay यहने कि 1 into 1 unit cube से हमें 5 into 5 का unit cube बनाया गया है, तो इस तरीके से बनेगा, ठीक है, अगर diagram बनाया जाए तो, और हमें बोल लाए कि इन सभी unit cubes के मदद से, कब से कम एक unit cube तो लेना ही लेना है, उसके मदद से हमें cube wide बनाना है, क्या बनाना है, cube wide, तो कितने सारे बनेगे, how many can be formed, different cuboids, है ना, तो अब जाहिर से बात है, अब हमें unit cube बनाना है, sorry, unit cube, sorry, cube wide बनाना है, अलग-अलग, तो cube wide बनाने के लिए अब हमें इसमें तो length भी चाहिए होगा, breadth भी चाहिए होगा, height भी चाहिए होगा, इस cube के मदद से बनाना है, तो यह वाला जो एक cube है, अगर इ unit cube है, फिर यह और यह जूर करके एक cuboid बनेगा, ठीक है, फिर यह और यह वाला पूरा जूर करके भी cuboid बनेगा, तो ऐसा देखते चले जाएंगे, कि अब हमारे पास जो length लेने का, जो, क्या बोलते है, selection है, कितने तरीके से हम लोग ले सकते हैं, length को कितने तरीके से हम लो 6 है, तो 6 में से कोई 2 तरीका है, है न, 2 को लेंगे, तो यह length हम लोग ले सकते हैं, यह दो ले सकते हैं, तो इस तरीके से एक तो length लेने का यह तरीका हो गया, फिर उसी तरीके से width का भी लेने का वही तरीका रहेगा, क्योंकि पूरा figure ही symmetry है हमारे पास, और height लेने का भी व involved होगा, क्योंकि cube भी एक तरीक का cuboid है, cuboid ही है, special type of cuboid है, है न, जिसके सारे side इसके equal होते है, तो इसमे cube भी involved होगा, तो इसलिए हमें सिर्फ और सिर्फ क्यूब पूछ रहा है, तो इसमें cube के number को minus करने का कोई जर्वत भी नहीं है, तो अगर इसको calculate करके देखेंगे, तो इसको calculate करेंगे, तो यह आपका आजाएगा, 6 into 5 by 2, ओके, और यह तीन बार है, तो इसका cube हो जाएगा, इसको cancel करेंगे, तो यह 5 into 3, 15 का cube, ओके, and after solving, इसको solve करने के बाद हमें जो मिलेगा, वो मिलेगा 3375, यानि इतने सारे cuboid बन सकते हैं, तो यह paper में जो option था, वो option number D थ ंरे पीस, ऌ Pero इसको जो मिलेगा चेँ इसको ऑन सकते हैं, पिर्ङ Tibet भर में जो मिलेगा 24 वार मेले बन सकते हैं, जो kalauciendo हैं, और जो कै दे जो हो ँढएगा हैं, तो डिर जो करेंगे तो इसको हैं, तो हुएषब करेंगे बने सकते हैं, और हमाएग गार हैं, यह थांतो हैं,